कि अबना लिए आज आइब्रो की से बना सकते हैं तो आप देख सकते हैं मैंने इसे आइब्रो पैन से पहले लाइन बना ली थी जिससे की हमारी आईबरो अच्छे से बन पाए ओके गाइस अगर आप अभी बिगनर है बिल्कुल से भी आपको थ्रेडिंग नहीं आती है तो आप पहले अपनी आईबरो की सेफ दें अगर अपने ही घर में किसी की बना रहे हैं तो उसी के बाद आईबरो बनाना अस्टराट कर दे तो मेरे पास ये जो लड़कया अबी पालर का काम सीक रही है तो ये आईबरो उन ही ने बनाई है आज वो आईबरो बना रही थी तो कहने लगी कि दी हम आईबरो बनाते हैं तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ सेर किया जाए तो इसलिए मैं आप लोगों के साथ सेर कर रही हूँ आप लोगों को बिल्कुल भी माइन मत करना ओके फ्रेंस अभी आप देख सकते हैं लड़की ने धागा चलाना अस्टार्ट कर दिया है और ये अच्छे से धागे को पकड भी रही है और बाल भी अच्छे से निकाल रही है अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज एक लाइक जरूर कर देना अगर आपको अच्छी भी नहीं लगे तो प्लीज मुझे कमेंट बोक्स में जरूर बताना है कि आपको वीडियो अच्छी क्यों नहीं लगी कहां से नहीं लगे ओके फ्रेंस तो हमें सबसे पहले अपनी आइबरो की डारेक्शन को देखना है कि हम एकिस साइड से बाल को निकालना है त के फ्रेंस तो हम ओप सोरी लड़कियों ने देखो पोर्डर भी नहीं लगाता है अब इनों के बाद यह लड़किया पोर्डर लगा रही है अब देख सकते हैं यह भी बिगिनर इसलिए थोड़ा भूल रही है मिश्टेक कर रही है तो आप जरूर बताना अगर आपको कहीं पर मिश्टेक लगे किनों ने कहां पर मिश्टेक की है तो प्लीज मुझे कमेंट में कमेंट करकर जरूर बताना कि इन लड़कियों ने मिश्टेक कहां पर किया है अगर आपको कोई मैकप टूरियल की वीडियो चाहिए तो प्लीज मुझे कमेंट बोक्स में कमेंट करकर ज जिससे कि आपको मेरी वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले और आप मेरी आने वाली वीडियो को सबसे पहले देख पाई ओके फ्रेंस तो आप देख सकते हैं अभी हमारी उपर की आइबरो बन रही है तो थोड़ा ये लेट दागा चला रही है इनका हाथ बिलकुर स सबक्राइब कर ने से हो रही है ये गर्मी की वज़ये से है एंप और लड़की को ज्यादा पहले हुआ है क्या कि इस लड़की से वी ज्यादा बनानी नहीं आती है तो अशली ये पहले हुआ है अगर आप चाहते हूं कि मैं आपको थ्रेडिंग बनाकर दिखाँ तो प्लि अभी नीचे से रह गई है अभी नीचे से मैं बना कर दिखाती हूँ क्योंकि इसको ज्यादा पेन हो रहा था इसलिए मैं इनको बना कर दिखाऊंगी है अदी अब देख सकते हैं मैंने इस्टाट कर दिया है अबनी आई ब्रोक तो अच्छे से पकड़ऊ लेन चाहिए बिल्कुल भी लूज नहीं होनी चाहिए अगर लूज होगी तो हमारी आई फिरोक को कट लगने का खत्रा रहता है ऑके फ्रैंस तो आप देख सकते हैं, मैंने स्टार्ट कर दिया है, आप इन लोगों बिल्कुल भी माइन मत करना, जी अभी बिगिनर रेफ्रेंस होके, तो अभी मेरा हाथ मेरे आगे आ रहा है बार बार तो इसलिए ठोड़ा प्रोब्लम हो रही है, आपको देखने में भी दिखाई भी नहीं दे रहा होगा, क्योंकि मैं खुछ से कैमरा नहीं पकड़ पा रही थी, लड़की नहीं पकड़ा हुआ था, और नहीं देखाई दे र करके इनको अच्छा सब्सक्राइब करने के लिए जो पाल होते हैं उनको कट कर देना चाहिए, आइबरो की सेप के कोड़ी, फिर मैंने ये लोरियल के जेल लिया है, इसे लगाने से हमारे फेस पर दाने नहीं निकलते हैं, और रैडनेस नहीं जाती है, और जो पैन होता है अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीस लाइक करना, थैंक यू, बाइबाए, लव यू